नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लोकेंद्र सिंह और crime tak में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मेरे साथ कैमरे पर हैं आसिम। आज की जो वारदात है वो बड़ी अजीब है, यानी बिल्कुल फिल्मी वारदात है और बड़ा सुनने में बड़ा अजीब लगता है इस वारदात को, क्योंकि इस मामले में जो प्लानिंग की गई थी वो बिल्कुल अच्छी तरीके से एग्जीक्यूट हुई। जो सोचा था बिल्कुल वैसा ही हुआ। पैसा वसूलना था वो भी वसूला गया, लेकिन पैसा वसूलने के बाद जिस पैसे के लिए वारदात को अंजाम दिया गया था वो पैसा उसके हाथ नहीं लगा जिन्होंने ये पूरी प्लानिंग करी थी। पूरी वारदात की जो शुरुआत है वो यूपी के शहर इलाहाबाद, जो अब प्रयागराज है, वहाँ से होती है। और यहीं के दो रहने वाले लोग हैं, एक का नाम संदीप सिंह और दूसरा जो है संदीप सिंह की प्रेमिका जिसका नाम नूतन ओझा है। दोनों एक दूसरे से लंबे वक्त से एक दूसरे को जानते थे और एक दूसरे से प्यार करते थे और दोनों चाहते थे कि जल्द से जल्द वो शादी कर लें और अपना घर जो है वो बसा लें। लेकिन एक दिक्कत थी, और दिक्कत थी कि दोनों में से ही कोई पैसा अच्छी तरीके से कमाता नहीं था, तो कहीं ना कहीं पैसे की जुगाड़ करनी थी और इस पैसे की जुगाड़ के लिए वो कई तरीके के प्लानिंग बनाते थे, कई तरह के बिज़नेस के बारे में सोचते थे, लेकिन बिज़नेस शुरू करने के लिए भी पैसा होना चाहिए। तो कुल मिला के उनको लग रहा था कि सीधा जो रास्ता है अगर उस पर चलेंगे तो पैसे नहीं कमा पाएंगे, कुछ ना कुछ गड़बड़ घोटाला, कुछ ना कुछ जुर्म करना पड़ेगा, तब जाकर ही पैसे आएंगे और पैसे आने के बाद ही वो शादी कर पाएंगे। तो ये सारी जो खुरापातें थीं वो संदीप और जो नूतन ओझा है उसके दिमाग में चल रही थी और काफ़ी दिन से इस तरीके की चीज़ें चल रही थी कि ये जुर्म करेंगे तो नहीं फंसेंगे या फिर ये वाला जुर्म करेंगे ये आसानी से हो जाएगा, इसमें पैसे भी मिल जाएंगे। तो इस तरीके के बड़े सारे प्लान वो दोनों सोच रहे थे और आखिरकार नूतन जो थी उसने एक सजेस्ट किया, क्योंकि ये दोनों इलाहाबाद के रहने वाले थे तो अक्सर जो था लखनऊ आना जाना रहता था। लखनऊ में कई सारे दोस्त यार थे, बहुत सारे लोग थे जो जानते थे और थोड़ा बहुत ये लोग काम भी करते थे, ऐसे नहीं थे कि बिल्कुल ही बेरोज़गार बेरोज़गार थे। कहीं कभी इन लोगों ने काम भी किया था, लेकिन जो आमदनी थी वो इतनी कम थी कि उससे ये लोग सेटिस्फाइड नहीं थे और इनको लग रहा था कि कुछ मोटा मोटी रकम उनके हाथ में आए तब जाके काम चलेगा और तभी वो अपना घर बसा पाएंगे। तो नूतन ने सजेस्ट किया कि जल निगम के एक इंजीनियर हैं जिनका नाम है अब्दुल सलीम फरीदी, उनकी अगर KIDNAPPING की जाए, और आप जानते हैं कि कोई भी सरकारी विभाग होता है चाहे वो जल निगम हो, चाहे पीडब्ल्यूडी हो, चाहे फिर और किसी विभाग, और कोई विभाग हो, वहाँ के जो कर्मचारी होते हैं और जो इंजीनियर लेवल के लोग होते हैं वो ठीक ठाक पैसा कमाते हैं। सैलरी से कमाते हैं या नहीं कमाते, लेकिन काफ़ी सारा पैसा जो है अंडर द टेबल आता है। ये हर किसी के लिए नहीं, लेकिन most of the people who are working in government offices are not very much honest. Corrupt corruption जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो नूतन ने यही प्लान किया कि ये अब्दुल सलीम फरीदी जो है लखनऊ के ये रहने वाले हैं और इनसे नूतन की जान पहचान थी और उसको लगता था कि ये थोड़ा मोटा आसामी है, अगर इसको किडनैप किया जाए तो इससे अच्छा खासा पैसा वसूला, वसूल किया जा सकता है। तो ये बात उसने अपने जो प्रेमी है संदीप उसके साथ डिस्कस करी और दोनों ने प्लानिंग करनी शुरू करी। लेकिन उनको मैन पावर की कमी पड़ रही थी और मैन पावर भी ऐसी कि जिस पर वो लोग भरोसा कर सकें या फिर उनका पास्ट इस तरीके का हो कि जिन्होंने इस तरीके के क्राइम किए हों। और दूसरी बात ये, वो ये नहीं चाहते थे कि किसी भी लोकल को अपने साथ इन्वॉल्व करें, क्योंकि अगर कोई लोकल इन्वॉल्व होता है तो बाद में ब्लैकमेलिंग का भी डर था। तो उन्होंने काफ़ी सोचा कि किस बाहर से किसी आदमी को बुलाया जाए जिसको वो काफ़ी लंबे वक्त से जानते हों और जुर्म करने के बाद वो उनका राज भी ना खोले। तो इस तरीके की प्लानिंग उन्होंने की थी और वो सोच रहे थे कि किसको मिलाया जाए, किसको मिलाया जाए। तभी ये जो संदीप था इसको ध्यान आया कि इमरान नाम का एक जो लड़का है जो इलाहाबाद का ही रहने वाला है, लेकिन अब वो मुंबई में जाके सेटल हो गया है और मुंबई में वो एज अ बाउंसर, पहले वो रियल एस्टेट का काम करता था, लेकिन रियल एस्टेट का जब काम उसका फेल हो गया तो वो बाउंसर बन गया। और उसे ये भी पता चला कि वो इस तरीके के क्राइम जो हुआ होते थे, हुए हैं, उनमें वो शामिल है और कई सारे क्रिमिनल केसेस जो हैं वो इमरान के ऊपर हैं। तो संदीप ने इमरान को फ़ोन किया और बताया कि इस इस तरीके से एक KIDNAPPING का हम लोगों ने प्लान किया है और अगर हम लोग KIDNAPPING कर लेते हैं तो काफ़ी मोटा पैसा, काफ़ी मोटी रकम हम लोगों को मिल सकती है। इन लोगों को भी पैसे की ज़रूरत थी, हालांकि पैसे की ज़रूरत हर किसी को होती है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको तुरंत जो पैसा होता है ना, क्विक मनी, क्विक मनी के चक्कर में ऐसे लोग बहुत जल्दी लालच में आ जाते हैं। तो इमरान बिल्कुल राज़ी हो गया और उसने पूछा कि क्या है, तो उसको बताया गया कि इस तरीके से जल निगम का एक इंजीनियर है जिसकी हम लोगों को KIDNAPPING करनी है और KIDNAPPING करने के बाद एक दो करोड़ रुपए आराम से मिल जाएंगे, तो उसमें हम लोग बांट लेंगे।
इमरान ने कहा ठीक है, मैं अपना एक साथी है जीतेश करके, उसको भी मिला लेता हूँ और जीतेश, मैं और तुम, हम तीनों मिलके इसकी KIDNAPPING करेंगे बंदे की और उसके बाद जो भी पैसा होगा उसका फिफ्टी फिफ्टी परसेंट या तुम ज़्यादा रख लेना, मैं कम रख लूँगा। इस तरीके की बात जो थी वो तय हुई और इसी प्लानिंग के तहत इमरान जीतेश मुंबई से लखनऊ आ गए और इधर ये दोनों जो थे नूतन और संदीप, ये लखनऊ इलाहाबाद से लखनऊ पहुंच गए। तो ये बात है अगस्त 2016 की और करीबन 7 अगस्त 2016 को ये सारे लोग लखनऊ पहुंच गए थे और फिर ये होटल में रुके और वहीं पे इन्होंने आगे की जो प्लानिंग थी वो करी कि किस तरीके से जो इंजीनियर है उसको अगवा किया जाएगा, गाड़ी कौन सी होगी, रखना कहाँ पे होगा, किस जगह पे रखेंगे। तो इसकी तैयारी संदीप पहले ही करके आया था कि उसने पहले ही दो तीन जो लोग थे उनको अपने इसमें शामिल कर लिया था कि जहाँ पे किसी को रखना पड़ेगा, उसका कमरा जो था वो तय किया गया, उसको भी कुछ पैसे का लालच दिया गया और वो जो भी पकड़ थी, जो भी KIDNAPPING किडनैप बंदा था उसको रखने के लिए वो राज़ी हो गया। तो पूरी प्लानिंग के अनुसार, पूरी प्लानिंग के मुताबिक 7 अगस्त को ये सारे लोग वहाँ पे पहुँच गए और फिर तय हुआ कि ये जो नूतन है, ये जो इंजीनियर है अब्दुल सलीम फरीदी, इसको मिलने के लिए बुलाएगी और एक रेस्टोरेंट में, और रेस्टोरेंट में जब ये मिलने आएगा उसी दौरान हम लोग इसकी KIDNAPPING करेंगे। तो प्लान के मुताबिक जो नूतन थी उसने ये जो फरीदी है इसको मिलने के लिए बुलाया। शाह नवाज रोड है लखनऊ में, वहाँ पे शाह नज़फ़ शाह नज़फ़ रोड रोड पे कोई रेस्टोरेंट है, वहाँ पे उसको मिलने के लिए बुलाया। और वो क्योंकि दो साल से नूतन को जानता था और उसने बुलाया तो तुरंत पहुँच गया और जिस जगह पे बुलाया था वो वेन्यू भी उसके ऑफिस के पास था, तो तुरंत ही पहुँच गया और बातचीत होने लगी। बातचीत होने के बाद फिर जब चलने को हुए तो नूतन ने बोला कि चलो हम लोग आपको ड्रॉप कर देते हैं, जो भी बहाना बनाया और उसको गाड़ी में बिठा लिया। जब वो गाड़ी में पहुंच गया तो ये बाकी जो तीन लोग बैठे हुए थे गाड़ी के अंदर, उन्होंने फरीदी को ओवर पावर कर लिया और उसको ओवर पावर करने के बाद ये पहुंच गए, लेके पहुंच गए उसको इलाहाबाद। उसके संग मारपीट की गई, उसको बोला कि आप तुरंत पैसों का इंतज़ाम करो, दो करोड़ रुपए। तो उसने बोला कि मेरे पास इतने पैसे तो नहीं है, आप मुझे मारना चाहो तो भले ही मार दो, लेकिन आप जो समझ रहे हो उस तरीके के पैसे, उस तरीके का जो पैसा है वो मैं नहीं कमा कमाता और मैं ज़्यादा से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अगर आपके लिए कर सकता हूँ तो दस लाख रुपए का इंतज़ाम कर सकता हूँ। अगर आपको दस लाख रुपए लेने हो तो आप बोलो, मैं अभी तुरंत फ़ोन कर दूंगा और आपका जो भी साइड अकाउंट है, जो अभी आप अकाउंट नंबर दोगे, उसमें वो पैसे जमा हो जाएंगे। KIDNAPPING कर ली थी, मुंबई से भी लोगों को बुला लिया था और इन लोगों ने फिर डिस्कस किया कि कुछ तो मिलेगा, दस लाख भी इतनी कम रकम नहीं थी। तो ये तय किया गया कि ये जो फरीदी है इससे बोला जाए कि तुम दस लाख जो रुपए हैं वो संदीप सिंह के जो खाता है उसमें डलवा दो। तो वैसा ही हुआ, संदीप सिंह जो है उसके खाते में दस लाख रुपए की रकम आ गई और बहुत जल्द आ गई। जैसे ही ये जो फरीदी था उसने अपने दोस्त को फ़ोन किया, उसने पैसे जमा कर दिए। लेकिन आप ये सोचिए कि ये जो प्लानिंग हो रही थी, इस प्लानिंग के साइड में भी एक प्लानिंग हो रही थी और वो प्लानिंग हो रही थी इन चारों KIDNAPPERS के दिमाग में कि कैसे मोटी जो रकम है उसको अपने कब्जे में लिया जाए, उसको हड़पा जाए। संदीप सिंह प्लान कर रहा था कि KIDNAPPING सक्सेसफुल हो जाती है तो उसके तुरंत बाद उसने इमरान और जितेश को भी बोला कि उसके तुरंत बाद तुम जो इंजीनियर है उसको मार दोगे और जो मेरी प्रेमिका है नूतन ओझा उसको भी मार दोगे। नूतन ओझा सोच रही थी कि जब KIDNAPPING सफल हो जाएगी तो इंजीनियर को मार देंगे और उसके बाद जो भी पैसा मिलेगा वो हम लोग आपस में बांट लेंगे। इमरान और जितेश ये सोच रहे थे कि हमें इंजीनियर से क्या लेने देना, इंजीनियर कौन सी हमारी शक्ल पहचानता और हम तो वैसे भी वारदात करने के बाद मुंबई चले जाएंगे, क्योंकि हमारे सबसे ज़्यादा पकड़े जाने का डर इन दोनों की वजह से, नूतन और संदीप की वजह से। तो अगर हम एक बार फिरौती की रकम हाथ में आ जाती है तो हम इन दोनों को मार देंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। इस तरीके की प्लानिंग इन लोगों ने कर ली थी। तो सोचिए कि चार लोग मिलके प्लानिंग करी थी जिन लोगों ने KIDNAPPING की, उन्होंने अपने दिमाग में अलग-अलग प्लानिंग भी कर ली थी कि इस तरीके से मोटा जो पैसा है वो हड़पा जाएगा। प्लानिंग के मुताबिक जब पैसा आ गया, दस लाख रुपए की रकम संदीप के हाथ में आ गई, तो संदीप ने बोला कि अब तुम जो मैंने तुमसे बोला था वैसा करो। तो इमरान जो था उसने तुरंत जो नूतन, जो उसकी प्रेमिका थी संदीप की, उसकी गोली मारकर हत्या कर दी। उस टाइम पे ये जो किडनैप बंदा था, बंदा फरीदी, ये भी वहाँ पे मौजूद था। जब उसको मार डाला तो उसके बाद ये तय था, जो संदीप ने बोला था कि अब तुम्हें इंजीनियर को भी मारना है, लेकिन जो इमरान था वो इंजीनियर को मारने के लिए तैयार नहीं हुआ। उसने इंजीनियर को तो छोड़ दिया, बल्कि जो संदीप था, जो इस पूरे प्लान का मास्टरमाइंड तो खैर वो नूतन थी, लेकिन उसके संग में जो उसके साथ में निभा रहा था वो संदीप था।
तो ये इमरान ने जो फरीदी था जिसको किडनैप किया गया था उसको तो छोड़ दिया, अब संदीप को बंधक बना लिया। ये बात है आठ तारीख सोलह आठ अगस्त 2016 को किडनैप हुआ, ये नौ तारीख की बात है, या नौ तारीख अगले दिन ही जो था वो नूतन का मर्डर हो गया था और संदीप को इमरान ने बंधक बना लिया था। इसके बाद जब इनको लगा कि संदीप हमारे लिए मुसीबत बन सकता है तो इन्होंने संदीप का भी कत्ल कर दिया और जो दोनों लाशें थीं वो बाकी लोगों के साथ मिलकर डिस्पोज ऑफ कर दी। बाकी लोग वही जो संदीप ने जिन्हें अपने लिए राज़ी किया था कि जैसे किसी का कमरा यूज़ करना था तो उसको पैसे देने के लिए राज़ी किया था और उसका कमरा यूज़ कर रहा था। तो बाकी के जितने भी लोग इस प्लान में शामिल थे उन्होंने ये दोनों जो लाशें थीं वो डिस्पोज ऑफ कर दी। नौ तारीख को ही ये जो फरी, फरीदी था ये लखनऊ पहुंच गया इलाहाबाद से और जब भी अपने घर पे पहुंच गया, क्योंकि घर वालों ने KIDNAPPING की कंप्लेंट जो थी वो दर्ज करवा दी थी, तो जब ये अपने घर पे पहुंच गया तो पहुंचा तो जाहिर सी बात है POLICE भी पहुंची और POLICE ने पूछा कि क्या क्या हुआ, तो इसने पूरी कहानी बताई कि इस तरीके से मेरी जानने वाली एक महिला थी जिसका नाम नूतन था, उसने मेरे को किडनैप करवाया था, उसका प्रेमी था संदीप, वो भी इस वारदात में शामिल था और इसके अलावा दो लोग और थे जिनको मैं जानता नहीं हूँ। तो POLICE ने नूतन के बारे में पता किया, इलाहाबाद POLICE को संपर्क किया और पूछा उनसे कि आप एक बार नूतन के बारे में पता करिए और उसका जो प्रेमी है संदीप के बारे में पता करिए। इसी बीच 11 तारीख को इन दोनों की लाशें मिल जाती हैं। जब लाशों की तलाशी ली जाती है तो ना नूतन के पास से कुछ निकलता है और ना संदीप के पास से, यानी उसके उनके जो मोबाइल फ़ोन थे वो भी गायब थे, बाकी का जो पर्स वर्स था संदीप का वो भी गायब था। तो कुल मिला के कुछ भी उस तरीके का सुराग नहीं मिलता POLICE को। तो जब POLICE को सुराग नहीं मिलता तो POLICE जो सर्वे मोबाइल होता है उसको सर्वेलेंस पे लगाती है। इसके अलावा संदीप के घर वाले जो थे उनसे उसकी बाकी सारी डिटेल्स, जैसे अकाउंट की डिटेल, बैंक अकाउंट जो था उसकी डिटेल वगैरह वो लेते हैं, क्योंकि POLICE को लगता है कि जब सारी चीज़ें लूटी गई हैं तो हो सकता है जो कार्ड है, जो डेबिट कार्ड है, उसका कहीं ना कहीं इस्तेमाल हो सकता है। और POLICE ने जैसा अंदाज़ा लगाया था वो बिल्कुल सटीक बैठा, बिल्कुल तीर जो था निशाने पे बैठा। हुआ ये कि दोनों बॉडीज़ जो थी उनको डिस्पोज डिस्पोज ऑफ करने के बाद इमरान और जीतेश लखनऊ आ गए और लखनऊ में इन्होंने 11 तारीख को मुंबई जाने की फ़्लाइट पकड़ी। मुंबई जाने के लिए पहुँचे ये और जो लखनऊ का एयरपोर्ट है वहाँ पे, चंदौसी है शायद मेरे ख्याल से उसका नाम। और क्योंकि फ़्लाइट में थोड़ी देर थी तो इनमें से जो एक था इमरान, वो एयरपोर्ट पे ही एक मसाज पार्लर था, उसमें चला गया और वहाँ पे इसने अपनी मसाज करवाई। मसाज करवाने के बाद जो पेमेंट जो दिया उसमें इसने संदीप जो था उसके कार्ड का इस्तेमाल, डेबिट कार्ड का इस्तेमाल किया। और जैसे ही इसने डेबिट कार्ड का इस्तेमाल किया, पुलिस ने क्योंकि सारी चीज़ें सर्वेलेंस पे थी, उसका मोबाइल हालांकि बंद था, लेकिन बाकी सारी चीज़ें जो भी ट्रांजैक्शंस हो रहे थे वो सारे जो चीज़ें थी वो उन लोगों ने सर्वेलेंस पे ले रखी थी। तो जैसे ही वहाँ पे एयरपोर्ट पे जैसे ही ट्रांजैक्शन हुआ, वैसे ही जो पुलिस की एक टीम थी वो एकदम अलर्ट मोड पे आ गई और उन्होंने तुरंत इन्फॉर्म किया कि इस तरीके से कार्ड का पेमेंट हुआ है और ये जो बंदा है ये हम लोगों के लिए वांटेड है डबल मर्डर में, इसको रोको। ये सब कुछ होता तब तक ये दोनों फ़्लाइट में पहुंच चुके थे और फ़्लाइट बस उड़ने वाली थी। तो जब एयरपोर्ट पे पहुंची पुलिस की टीम और मालूम चला कि इस इस तरीके से ये बंदा था और बाकी लोगों को दिखाई गई तस्वीर, तब जाके मालूम चला कि ये जो बंदे हैं दो, जिनका नाम इमरान और जीतेश है, ये मुंबई की फ़्लाइट में बैठे हुए हैं और ये मुंबई जाने वाले हैं। पुलिस ने फ़्लाइट रुकवाई और फ़्लाइट रुकवाने के बाद इन दोनों को फ़्लाइट से ही गिरफ़्तार किया और गिरफ़्तार करने के बाद इनसे पूछताछ की और पूछताछ में जो इमरान और जीतेश था उन्होंने पूरी बात कबूली कि इस तरीके से हम लोग इस पूरी प्लानिंग में शामिल थे और संदीप जो था वो हमें जानता था और हमारा पहले से ही प्लान था कि एक बार पैसा आ जाएगा तो हम संदीप का मर्डर कर देंगे, लेकिन संदीप ने उससे पहले ही ये बोल दिया था कि तुम्हें मेरी जो प्रेमिका है उसका मर्डर करना है। तो हमने पहले उसकी प्रेमिका जो थी उसका मर्डर किया और उसके बाद संदीप का मर्डर किया। तो कुल मिला के इस मामले में जो KIDNAPPERS थे उन्होंने KIDNAPPING भी की, फिरौती भी वसूली, पुलिस से भी बच गए, लेकिन आखिरकार अपने ही लालच की वजह से वो मारे गए और मारने वाले भी कोई और नहीं बल्कि उनके वो साथी थे जिन्होंने इस पूरी वारदात को अंजाम दिया था। तो आज की कहानी में इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।